Hi guys, how are you? I hope you all are well. Welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही अलग मेथड जिसको फॉलो करके आप गर्मियों में भी अपना makeup पूरा दिन चला सकते हो। यानी कि पसीना आएगा और makeup आपके फेस से नहीं हटेगा। पसीना आना लाजमी है जिससे आपकी इम्प्योरिटीज़ बॉडी की बाहर आती हैं। सो, पसीना आने के बाद कोई makeup ऐसे होते हैं कि हट जाते हैं फेस पे, लेकिन अगर आप ये स्टेप फॉलो करते हो तो आपका makeup पूरा दिन चलेगा। सो, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए एंड वीडियो को लाइक करना ना भूलें। So let's begin the video. सबसे पहले फेस को क्लीन करेंगे अच्छे से। गर्मी में पसीना आता है और जो धूल मिट्टी होती है ना वो फेस पे चिपक जाती है, इससे क्या है इरिटेशन होती है। तो सबसे पहले अपने फेस को क्लीन कर लें, फेस वॉश कर लें या वाइप से क्लीन कर लें। फिर हम लेंगे एक कॉटन क्लोथ या इस तरीके का कोई स्पंज है आप यूज़ करते हो तो उसे ठंडे वाटर में डिप करना है। आप चाहो तो एक दो आइस क्यूब भी ऐड कर सकते हो। स्क्वीज करना है और इस तरीके से अपने फेस पे अप्लाई करके हल्का हल्का सा प्रेस करना है। इससे एक तो आपकी जो सेल्स होंगी फेस की उनको रिलैक्स मिलेगा, स्वेटिंग कम होगी, फेस आपका काफ़ी फ्रेश हो जाएगा और जितना भी ऑयल होगा एक्सेस वो बाहर आ जाएगा। अब हम अप्लाई करेंगे aloevera gel. Aloevera gel आपके फेस को कूल रखेगा। आपकी जब सेल्स में एब्जॉर्ब होगा तो आपकी सेल्स काफ़ी एक्टिव हो जाएंगी। पाँच मिनट तक रिलैक्स रहना, यानी कि पाँच मिनट तक इसे छोड़ना है जिससे आपकी बॉडी फेस पे एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद हम अप्लाई करेंगे Moisture. Moisture फेस को हाइड्रेट करता है, तो ये स्टेप भी ज़रूर फॉलो करें ताकि आपकी स्किन हवा से ड्राई ना हो। Moisture अप्लाई कर लिया, फेस की अच्छे से मसाज करनी इसके थ्रू एंड then हम अप्लाई करेंगे Primer. सो Primer तो बहुत ही इम्पॉर्टेंट है गर्मी में, क्योंकि makeup डायरेक्टली रिएक्ट ना करे। Makeup आ, में पॉल्यूशन ऐड हो जाता है क्योंकि धूल मिट्टी आके फेस पे चिपकती है और वो makeup डायरेक्टली स्किन को डैमेज ना करे, इसलिए Primer ज़रूर अप्लाई करें। अब हम लेंगे कोई भी Foundation जो कि लाइट हो, फेस पे लाइट बिहेव करे। Primer हमेशा जेल यूज़ करे गर्मी में, जितना लाइट रहेगा अच्छे से कवर करेगा। Foundation भी लाइट लें, मेबलिन का अच्छा होता है Foundation गर्मी के लिए और इजीली आपके फेस को कवर करता है। सो, अप्लाई करके ब्यूटी ब्लेंडर से ब्लेंड करें। अब मैंने यहाँ पे लिया है Concealer, तो Concealer एक शेड लाइट ले सकते हैं क्या दो शेड, ताकि वो आपके डार्क पैचेस, सर्कल, पिगमेंटेशन वगैरह को हाइड कर सके। मैंने हल्का सा अंडर आइज पे, आई बॉल पे और हाई पॉइंट पे भी अप्लाई किया, जिससे डिसकलरेशन की जो प्रॉब्लम है वो इक्वल हो जाएगी। अब मैं यहाँ पे ब्यूटी ब्लेंडर के थ्रू ब्लेंड कर रही हूँ इसको। Foundation मैंने बॉटम एरिया से ब्लेंड किया था और Concealer मैंने टॉप एरिया से। अब मैं यहाँ पे पफिंग कर रही हूँ फेस की Powder से। ये स्टेप भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपके बेस को पूरा दिन टिका के रखेगा। अब हम यूज़ करेंगे Setting spray, इससे आपका जो makeup है वो अच्छे से फिक्स हो जाएगा। अब मैं अपनी Eyebrow सेट करूंगी, तो जिसके लिए मैं स्विस ब्यूटी का पैलेट यूज़ करूंगी। सबसे पहले मैं अपनी Eyebrow को अपर डायरेक्शन में ब्रश करूंगी। Then मैंने यहाँ पे ब्राउन शेड पिक किया है Eyebrow को सेट करने के लिए। मेरी Eyebrow बहुत ही थिक और नेचुरली डार्क है, इसलिए मैं लाइट कलर यूज़ करूँगी करूँगी और बहुत ज़्यादा ओवर शेप नहीं दूंगी। इस तरीके से सेट कर दूंगी।
गाइज़ ये Makeup आप डेली बेस पे कर सकते हो। अगर आप वर्किंग हो, कॉलेज जाते हो तो उनके लिए ये Makeup है कि आप डेली बेस पे सिंपली ये Makeup कर सकते हो डेली। अब मैंने यहाँ पे काजल नहीं अप्लाई किया, काजल गर्मी में स्मर्ज हो जाता है पसीना आने के बाद, तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे eye shadow. Black eye shadow मैंने पिक किया है और उसे क्यू टिप के थ्रू अप्लाई किया है। इससे बहुत ही प्यारा आई शेडो लगता है आपके, यानी कि Eyeliner लगता है, बहुत ही प्यारा काजल दिखता है आपके आइज़ पे। तो अब मैं इस Eyeliner ले लूँगी, आप कोई सा भी Eyeliner ले सकते हो। उससे आप अपनी जो शेप है काजल की वो डिफाइन कर सकते हो, लाइक अपनी विंग बना सकते हो, इनर कॉर्नर को फिल कर सकते हो, कोई भी शेप दे सकते हो, जैसे आप देना चाहें, आप राउंड दे रहे हो या फिर पीक साइज़ में दे रहे हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे कर्लर लिया है, कर्लर से हल्का सा लेसेस बहुत खूबसूरत दिखते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे अप्लाई कर रही हूँ mascara. तो mascara मेरा बहुत ही चीपेस्ट है, मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप परचेज़ कर सकते हो, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा वर्क कर रहा है और मैं इसे कम से कम सात आठ महीने से यूज़ कर रही हूँ, तो बहुत ही अच्छा मुझे लगता है। मेरे पास और भी हैं कई, लेकिन मैं ये मोस्टली यूज़ करती हूँ, आपने देखा होगा बहुत सारी वीडियो में। अब मैंने यहाँ पे हिलेरी की Lipstick पिक की है जिसका शेड है ट्वेल्व एंड ये भी बहुत ही अच्छा कलर है, जब आप इसको अप्लाई करते हो तो बहुत ही प्यारा सा लुक मिलता है। सो, अब मैं कर रही हूँ हल्का हल्का सा, आप चाहें तो ये स्टेप फॉलो कर सकते हैं, आप चाहें तो मतलब रिमूव कर सकते हैं, ऑप्शनल है कि यहाँ पे मैं हल्का सा कॉन्टोरिंग कर रही हूँ, जिसको मैं Eyeshadow pallet से ही पिक कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे ब्राउन शेड लिया है और उसे अपने फेस की कॉन्टोरिंग करी है। अब मैं उसी पैलेट में से हल्का सा ऑरेंज यानी कि पीच कलर पिक करके हल्का सा ब्लश दूंगी ताकि नेचुरल लगे, क्योंकि अगर मैं यहाँ पे पिंक।